दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक और इम्पोर्टेंट जानकारी आप सभी लोगों के लिए लेकर हम एक बार फिर हाजिर हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिमाग को एक्टिव और दिमाग को बहुत ज़्यादा शार्प बनाने वाली कुछ ऐसी जड़ी बूटियों के बारे में हम आपको बताएंगे जिसे शायद आज से पहले आपने नहीं सुना होगा। और दोस्तों, ये जो पांच जड़ी बूटियां आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, ये खास तौर पर दिमाग की याददाश्त को तेज बनाना और दिमाग की सेहत के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद मानी जाती है। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि आज के टाइम पे जितने भी जॉब्स हैं उनमें brain की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, एक शार्प brain की, और इसके साथ ही लगातार मेंटल प्रेशर लेते हुए सही तरीके से काम कर सकने वाले एम्प्लॉयज़ ही हर बॉस को चाहिए होता है। ऐसे में बहुत ज़रूरी हो जाता है यह जानना कि आखिर हम अपने brain को लगातार एक्टिव कैसे रख सकते हैं। दोस्तों, कुदरत ने हमें बहुत सारी जड़ी बूटियां और औषधियाँ दी है जो हमारे शरीर और मस्तिष्क को स्वस्थ रखने में हेल्प करती है। दोस्तों, दिमाग को लगातार एनर्जी देने वाली इन नेचुरल औषधियों को ayurveda में एक खास जगह भी दी गई है। इसे ayurveda में मेध्या और नाट्रोपिक ग्रुप में भी रखा गया है। तो चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि वो पांच असरदार जड़ी बूटियां कौन-कौन सी हैं जिससे दिमाग बहुत ही ज़्यादा शार्प और एक्टिव होता है। तो दोस्तों, पहले नंबर पर आती है ब्राह्मी, जिसे इंग्लिश में बकोपा मोनिएरी भी कहते हैं। दोस्तों, ब्राह्मी एडाप्टोजेनिक एक जड़ी बूटी है। यह brain के न्यूरोट्रांसमीटर जैसे कि सेरोटोनिन, डोपामाइन और गाबा को संशोधित करने का काम करती है। साथ ही तंत्रिका तंतुओं के कुशल संरचना में भी सुधार करती है। इसके अलावा दोस्तों, आपको बता दें कि ब्राह्मी का सेवन करने वाले लोगों के दिमाग पर स्ट्रेस ज़्यादा असर नहीं डाल पाता, क्योंकि ब्राह्मी दिमाग की कोशिकाओं में लचीलापन बढ़ाने का काम करती है। इससे याददाश्त बढ़ती है, सीखने की क्षमता बढ़ती है और दिमाग में ताजगी बनी रहती है। दोस्तों, दूसरे नंबर पर आती है वाचा, जिसे इंग्लिश में एकोरस कैलमस भी कहते हैं। दोस्तों, वाचा जड़ी बूटी में चिंता, भय और अवसाद जैसे लक्षणों को दूर करने के गुण पाए जाते हैं। ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम, जिसे हम सी एन एस कहते हैं, उस पर काम करती है और इससे अवसाद के लक्षणों और कारणों से मुक्ति मिलती है। दोस्तों, वाचा मस्तिष्क के विभिन्न क्षेत्रों में मोनोमाइन स्तरों में परिवर्तन करती है। मानसिक संतुलन बनाए रखने वाली इलेक्ट्रोलाइट वेव्स जो होती है ना, उसको सही बनाए रखने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती है। दोस्तों, अगली जड़ी बूटी है जटामासी। जी हाँ, जटामासी केंद्रीय मोनोमाइन और निरोधात्मक एमिनो एसिड के का जो लेवल होता है ना, उसको इंक्रीज करती है।
जिससे serotonin, five hydroxyindole acetic acid, gamma amino butyric acid और टोरिन के लेवल में बदलाव करती है। ये सभी तत्व आपको बता दें दोस्तों, स्ट्रेस या फिर डिप्रेशन को दिमाग पर हावी नहीं होने देती है, डिप्रेशन से आपको बचा कर रखती है। इसलिए जटामासी जो जड़ी बूटी है ना, वो भी काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद मानी जाती है दिमाग की सेहत को बूस्ट करने के लिए। दोस्तों अगली जो जड़ी बूटी है उसका नाम है मंडूक पर्णी, जिसे इंग्लिश में सेंटेला एशियाटिका भी कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, मंडूक पर्णी मानसिक स्पष्टता, एकाग्रता यानी कि फोकस में सुधार करती है और न्यूरोट्रांसमीटर जैसे कि डोपामाइन, नॉरपेनेफ्रिन और सेरोटोनिन का जो स्राव होता है उसको बैलेंस में बनाए रखती है। दोस्तों इसके सेवन से न्यूरॉन्स, न्यूरॉन्स वो होते हैं जो मस्तिष्क की जिसे कोशिकाएं बोलते हैं ना, उसको न्यूरॉन्स कहते हैं, उसको वापस से जीवित करने का काम करती है। और मानसिक तनाव यानी कि अगर स्ट्रेस आपके दिमाग पर हावी है तो उसको दूर करने का काम करती है। अब दोस्तों बात करते हैं आखिरी जड़ी बूटी की। आखिरी जड़ी बूटी है शंख पुष्पी। दोस्तों शंख पुष्पी तनाव बढ़ाने वाले हार्मोन कार्टिसोल के लेवल को कंट्रोल करके रखती है। इससे तनाव आपके दिमाग पर हावी नहीं हो पाता। शंख पुष्पी जड़ी बूटी के सेवन से मन को शांत बनाए रखने में भी काफ़ी हेल्प मिलती है। शंख पुष्पी तंत्रिका तंत्र को शांत करने का काम करती है और अगर नींद ना आने वाली कोई प्रॉब्लम है ना आपको, तो उससे छुटकारा दिलाती है। तो दोस्तों देखा आपने, ये थी वो पांच आयुर्वेदिक जड़ी बूटियां जो कि खास तौर पर दिमाग की सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा लाभकारी मानी जाती है, लेकिन इन जड़ी बूटियों के बारे में अधिकतर लोगों को पता नहीं होता है। तो दोस्तों यही थी हमारी आज की एक और इम्पोर्टेंट जानकारी आप सभी लोगों के लिए, जो होती है यहीं ख़त्म। उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो और जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर देना, शेयर कर देना और अगर आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा देना। धन्यवाद दोस्तों।